Hello and welcome to iLeana Tech. तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी Shaala Siddhi पोर्टल के ऊपर। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि जो Shaala Siddhi पर आपने जो रजिस्ट्रेशन करनी है उसमें जो डिटेल फिल करनी है वो आप कैसे फिल करोगे। इसके रिगार्डिंग हम ऑलरेडी पहले भी एक दो बार वीडियोस अपलोड कर चुके हैं, बट फिर भी हम इस बार जो सेशन आपका 23-24 के लिए जो भी आपका Shaala Siddhi का जो डाटा होगा उसमें आपने कैसे कैसे आपने डाटा फिल करना है वो सारा का सारा हम बताएंगे। इसके लिए आपको गूगल पर जाकर सिंपली टाइप करना है Shaala Siddhi, आपको पहला ही लिंक इसका मिल जाएगा लॉगिन का। तो यहाँ पर आपको लॉगिन पेज मिल जाएगा। ये आपका एक national programme on school standards and evaluation के ऊपर है। इसमें आपकी जो स्कूल की इवेल्युएशंस होती हैं उसमें कुछ पैरामीटर्स होते हैं, उस पैरामीटर्स को आपने फिल करना होता है, कुछ डिटेल आपने फिल करनी होती है एंड then उसी के बिहाफ पर आपके स्कूल की क्या होती है, इवेल्युएशंस होती हैं। तो यहाँ पर एक लेटर थी, वो लेटर यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, ये लेटर आई है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो Shaala Siddhi पोर्टल है उसमें आपने जो इन्फॉर्मेशन है वो आपने फिल करनी है। इस पोर्टल पे जो इसका जो एड्रेस है वो एड्रेस उन्होंने ये बताया हुआ है कि Shaala Siddhi dot N I E P A dot A C dot in है। इसमें जो आपके स्कूल की इवेल्युएशंस होती है वो होगी और इसमें ये वाले पैरामीटर्स जो हैं आपके वो आपके क्या होंगे, फिल होंगे, जिसमें आपका क्या होगा, number of student, learning outcomes and performance of the students and key subjects, number of teacher attendance and leave records, enabling resources of school, teaching, learning and assessments, learners and progress, teacher performance and professional development, schooler leadership and management, inclusive health and safety, productive community participation and continue school for improvement plan. तो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आगे नीचे लिखा हुआ है कि आप कैसे फिल करोगे, कैसे रजिस्टर करोगे, कैसे लॉगिन करोगे एंड जो भी इसकी इन्फॉर्मेशन है वो आप देख सकते हो। हम बात करते हैं Shaala Siddhi पोर्टल की। यहाँ पर आपने Shaala Siddhi को आपने ओपन कर लेना। यहाँ पर आपको लॉगिन स्क्रीन दिख रही है। अगर तो आपके पास आपके स्कूल का आईडी पासवर्ड है, बिकॉज आपने पहले भी ये काम किया हुआ है, ऑलमोस्ट हर स्कूल को रजिस्टर किया हुआ है, खास करके जो आपके गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, उन्होंने अपना जो आईडी पासवर्ड है वो फिल करना है, यहाँ सबमिट कर देना है। अगर इन केस इन केस अगर कोई न्यू यूजर है जिसने पहले से कभी रजिस्टर नहीं किया, वो यहाँ पर न्यू यूजर के ऊपर क्या करेगा, क्लिक करेगा और यहाँ पर वो करेगा रजिस्टर। यहाँ पर इसकी जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो इंस्ट्रक्शंस देख लेना, आपका जो पासवर्ड है वो पासवर्ड कैसे फिल होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो लेवल है आपका, लेवल आपका स्टेट लेवल है, डिस्ट्रिक्ट लेवल है, ब्लॉक लेवल है, क्लस्टर लेवल, स्कूल लेवल है। आपका स्कूल लेवल होगा, स्कूल का udise कोड फिल करोगे, स्कूल का फर्स्ट नाम आएगा, लास्ट नेम आएगा। फॉर एग्जाम्पल स्कूल का फर्स्ट नेम में इसके आप कर लो government middle school, last name आपका जो भी आपका है वहां पर, उसमें आपका मोबाइल नंबर आएगा, आपकी जो ईमेल आईडी है वो आएगी, जनरेट ओटीपी।
जनरेट, यहाँ पर आएगा पिन, वो आपको ओटीपी मिलेगा एंड then वहाँ से आप क्या कर सकते हो, क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद स्टेप टू पे आपका आ जाएगा यहाँ पर क्रिएट पासवर्ड का, फिर आप वहाँ पर अपना जो पासवर्ड है वो सेट करोगे पिन भरने के बाद एंड then आपका क्या हो जाएगा, लॉगिन हो जाएगा। ये था आपका क्रिएट यूजर का। नेक्स्ट हमारे पास क्या है कि इन केस अगर आपका पासवर्ड आप भूल चुके हो तो उस केस में हमारे पास क्या ऑप्शन है, फॉरगेट पासवर्ड का। यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करो, यहाँ पर आपने स्कूल का जो भी आपका कोड है वो फिल करो। अगर आपके पास पिन है, ओटीपी है, तो वो फिल करके आप क्या कर दो, सबमिट कर दो। अगर आपके पास पिन नहीं है तो गेट पिन के ऊपर क्लिक करो। यहाँ पर यहाँ पर हमारे पास क्या है, गेट पिन। यहाँ पर आप क्या करोगे, देखिए एक्चुअली यहाँ पर ना कोई सबमिट का बटन नहीं है। यहाँ पर आप यूडाइस कोड फिल करोगे, मोबाइल नंबर करोगे, ईमेल आईडी करोगे, आई थिंक फिर आपका कोई यहाँ पर सबमिट का बटन आएगा। बट अगर आपने फॉरगेट पिन के ऊपर क्लिक करना ना, सिंपली आप फॉरगेट पिन के ऊपर क्लिक करो, यहाँ पर अपने स्कूल का यूडाइस कोड फिल करो और सेंड पे क्लिक करो। जैसे आप सेंड पे क्लिक करोगे, आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी होगी ना, वहाँ पर आपका जो पिन है वो चला जाएगा। तो यहाँ पर हम बात करेंगे सीधा, मैं यहाँ पर लॉगिन करूंगा किसी एक स्कूल अकाउंट में और वहां पर हम बताएंगे कि आपने जो डाटा है वो कैसे फिल करना है। तो यहाँ पर मैंने किसी एक स्कूल में लॉगिन किया हुआ है एंड then यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा जो होम पेज है वो आपके सामने डिस्प्ले करवा रहा है। यहाँ पर आपके सामने क्या लिखा है कि अगर तो आपका ये ग्रीन कलर का टिक लगा हुआ है सब पे, दैट मीन्स कि ये कंप्लीटेड है। अगर यहाँ पर येलो कलर का है तो इट मीन्स कि ये इन प्रोसेस है। अगर आपका क्रॉस का है तो आपका क्या है, नॉट स्टार्टेड है, और ये वाला जो साइन है ये आपके लिए होगा नॉट एप्लीकेबल के लिए। तो इज फाइनल सबमिशन डन, यहाँ पर देखिए क्या लगा हुआ, क्रॉस का साइन लगा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये क्रॉस का साइन लगा हुआ है एंड देन यहाँ पर इट मीन्स कि ये अभी फाइनल सबमिशन नहीं हुई है। इस तरफ देखिए, इस तरफ हमारे पास क्या है, होम है, मैनेज यूजर रिक्वेस्ट्स है, लर्नर्स, टीचर, स्कूल इवेल्युएशंस और action for continuous school improvement plan. और यहाँ पर आपका एंड हो रहा है, इवेल्युएशन आपकी और ये एंड हो रही है। उसके बाद आप रिपोर्ट निकाल सकते हो, फिर एक्सटर्नल रिपोर्ट्स हैं आपकी। तो आपने यहाँ से स्टार्ट करना है लर्नर से। यहाँ पर जब आप जाओगे ना तो सबसे पहले आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे, ये वाला, ये वाला, ये वाला। तो टीचर में आपको मिलेंगे दो ऑप्शंस, यहाँ पर आपको मिलेंगे ये छः सात जो डोमेन्स हैं ये वाले आपके मिलेंगे। लास्ट में आपने क्या करना है, इसको फाइनल सबमिट करना है एक्शन प्लान में। तो यहाँ से शुरू करते हैं हम लर्नर से। लर्नर पे क्लिक करोगे तो सबसे पहले क्या है, लर्नर प्रोफाइल एंड आउटकम्स। जब यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो यह हमसे पूछेगा कि लर्नर की प्रोफाइल एंड लर्नर की जो आउटकम्स है वो आपने यहाँ पर लिखने हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले वो पूछेगा कि आपके पास जो स्टूडेंट्स थे वो कितने थे, S C, S T, O B C, general और माइनॉरिटीज। यहाँ पर क्लास वाइज एनुअल अटेंडेंस वो कह रहा है प्रीवियस एकेडमिक ईयर 21-22 की। तो यहाँ पर बॉयज की, गर्ल्स की आपने अलग अलग से अटेंडेंस निकालनी है। अटेंडेंस निकालने के लिए यहाँ पर देखो total annual attendance of all student divided by number of total number of student into annual instructional day multiply by hundred. तो इस हिसाब से आपने क्या करना है, इसकी अटेंडेंस निकालनी है बच्चों की। तो ये क्लास वाइज आपकी आ जाएगी। उसके बाद ये आपने यहाँ पर देखी क्या हमारे पास क्या है, सबमिट। जब आप सबमिट करोगे तो ये एक पेज आपका सबमिट हो जाएगा। एंड then यहाँ से आप क्या करोगे, फिर नेक्स्ट करोगे। तो नेक्स्ट में हमारे पास क्या है, लर्निंग आउटकम्स। यहाँ पर आप क्लिक करोगे, यहाँ पर फिर वो पूछ रहा है कि लर्निंग जो आउटकम्स है आपके एनुअली और कंसोलिडेटेड रिपोर्ट प्रीवियस एकेडमिक ईयर। देखिए सेशन आपका कौन सा चल रहा है, 21-22 का। तो यहाँ पर जो परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट थी बच्चों की, जो स्कोर किया था उन्होंने, वो लेस देन 33 से कितने थे, 33 से 40 कितने थे, 41 से 50 कितने थे। तो यहाँ पर अलग अलग आपके क्या है रेंज है, उस रेंज के हिसाब से आपने यहाँ पर स्टूडेंट का डाटा फिल करके आपने क्या करना है, सबमिट करना है। नंबर थर्ड पर क्या है आपका performance in the key subject. तो ये आपका जो एक स्कूल था, एक प्राइमरी के स्कूल था, यहाँ पर लिखा हुआ है कि this is not applicable for your school. तो जो दूसरे स्कूल होंगे जो आपके हायर ग्रेड्स के होंगे वहां पर आपका क्या हो सकता है, ये आ सकता है। टीचर्स में आपके पास क्या जाएगा, number of the teacher in each category. आपके पास ट्रेंड और अनट्रेंड टीचर कितने हैं, वैसे तो अनट्रेंड टीचर कोई नहीं होगा हमारे पास, तो मेल कितने हैं फीमेल कितने हैं, उस हिसाब से आपने डाटा फिल करके इसको सबमिट कर देना है। उसके बाद क्या है, टीचर की अटेंडेंस। तो टीचर की अटेंडेंस आपने लिखनी है आपने। अगर तो यहाँ पर लिखा हुआ है type of leave, long leave पर है कोई मोर देन वन मंथ, तो कितने टीचर हैं, और शॉर्ट अप टू 1 वीक के लिए वो आपके कितने हैं, एंड then उसको आपने सबमिट कर देना है। उसके बाद आगे आपके अलग अलग डोमेन। तो यहाँ पर डोमेन 1 पे क्या है हमारे पास, स्कूल इवेल्युएशन कंपोजिट मैट्रिक्स। तो डोमेन 1 में है आपका अवेलेबिलिटी, एडिक्वेटी, एडिक्वेसी एंड यूजेबिलिटी। तो यहाँ पर स्कूल की जो प्रेमिसेस हैं उसका लेवल कहाँ पर है आपका, ठीक है, उसका जो लेवल है, उसकी जो क्वालिटी एंड यूजेबिलिटी है, उसकी जो एडिक्वेसी है वो कितनी है, और उसकी अवेलेबिलिटी। पहले लेवल पर है आपकी अवेलेबिलिटी और एडिक्वेसी, सेकंड लेवल पर है उसकी जो क्वालिटी है वो कैसी है, अगर अवेलेबल है तो उसकी क्वालिटी कैसी है। तो अगर उसके स्कूल प्रेमिसेस की लेवल 2 पे है आपकी, तो लेवल 2 पे ही उसकी जो उसकी क्वालिटी है वो किस लेवल की है, लेवल 1 पे है, लेवल 2 पे है या लेवल 3 पे है। तो यहाँ पर आप उसके प्रायोरिटाइज कर सकते हो उसको इम्प्रूव करने के लिए कि उसको कितना इम्प्रूव करने की जरूरत है, लो है, मीडियम है या हाई है। तो ऐसे आप इसके आंसर्स यहाँ पर क्या करोगे, फिल करोगे। वैसे ही जो प्ले ग्राउंड है वो आपके पास अवेलेबल है या नहीं है, अगर है तो किस लेवल का है, लेवल वन का है, लेवल टू का है या लेवल थ्री का है, तो वो आप यहाँ पर फिल करोगे। एंड then level one उसकी जो क्वालिटी है वो कैसी है और उसको इम्प्रूव करने की जरूरत है, ऐसे आपने ये सारे के सारे आंसर्स देने हैं। ये आपके यहाँ से शुरू होंगे डोमेन वन से लेके यहाँ तक, फिर डोमेन टू का आएगा, वैसे ही फिर आपका क्या आ जाएगा डोमेन थ्री का आ जाएगा, वैसे ही आपने यहाँ पर सबमिट करते जाना है। एंड then domain six और सेवन तक आपने ये सारी की सारी डिटेल है जो अलग अलग जो आपके पैरामीटर्स हैं वो आपने फिल करके इसको क्या करना है, सबमिट करना है। उसके बाद आपके पास आ गया action for the continuation school for improvement plan. जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर आपको अपनी एक मिशन स्टेटमेंट देनी पड़ेगी ट्वेंटी से फिफ्टी वर्ड्स की, वो आप यहाँ पर फिल करोगे। उसके बाद जो डोमेन वन से लेकर डोमेन सेवन तक जो आपने डिटेल फिल की है, एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट, आपको कहाँ कहाँ पर इम्प्रूवमेंट की जरूरत है, वो आप अपने मिनिमम से मैक्सिमम से मैक्सिमम पंद्रह वर्ड्स में आपने यहाँ पर फिल करना है। उसका प्रपोज्ड एक्शन क्या आपने प्लान किया हुआ है वो आप लिखोगे। आपको कहाँ कहाँ पर उसको, अगर मान लीजिए कि इस इम्प्रूवमेंट की जरूरत है तो उसके लिए आपने एक्शन क्या प्लान किया है और आपको किस किस की सपोर्ट की जरूरत है वहां पर, और आपने अभी तक क्या एक्शन टेकन किए हैं। तो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपने यहाँ पर फिल करके इसको सबमिट कर देना है और ये आपका जो, आपका जो सर्वे है ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर एंड हो जाएगा। ऐसे आपकी रिपोर्ट्स आ जाएंगी। तो जैसे जैसे इसके रिगार्डिंग और कोई अपडेट मिलेगा वो भी हम अपनी वीडियोस में आपको बताते रहेंगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो कि आपने जो शाला सिद्धि है उसको आपने कैसे फिल करना है। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much. जय हिंद।